हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का science fighter classes के इस डिजिटल लर्निंग प्लेटफॉर्म पर। हम पढ़ रहे थे राजस्थान के किसान आंदोलन और कुछ किसान आंदोलनों के बारे में हम पीछे की क्लास में डिस्कस कर चुके हैं। आज की इस क्लास के माध्यम से हम आगे के किसान आंदोलन और उनसे संबंधित विगत परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्नों के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे, जो आगामी परीक्षाओं के लिए बेहद इंपॉर्टेंट आपके लिए हो सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज की क्लास का पहला क्वेश्चन आपके सामने आपकी स्क्रीन पर, भोजी लंबरदार किस किसान आंदोलन से संबंधित थे? बहुत ही शानदार क्वेश्चन आपको पूछा गया है। ऑप्शन आपको दिए गए हैं अलवर, भरतपुर, सीकर और बेंगू। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, भरतपुर। दोस्तों भरतपुर किसान आंदोलन की बात करें तो याद रखें यहाँ पर पिचानवे प्रतिशत भूमि, 95% भूमि जो है वो सीधे राज्य के नियंत्रण में थी, यानी कि खालसा भूमि थी। कैसी भूमि थी? खालसा भूमि थी। कितने प्रतिशत? 95%। और 1931 में यहाँ पर नया भूमि बंदोबस्त लागू किया गया। कब लागू किया गया? 1931 में भरतपुर में नया भूमि बंदोबस्त लागू किया जाता है, जिसके कारण भू राजस्व में वृद्धि हो जाती है। इसलिए 23 नवंबर 1931 को भोजी लंबरदार के नेतृत्व में 500 किसान भरतपुर में इकट्ठा होते हैं और 23 नवंबर 1931 को इस आंदोलन की शुरुआत होती है। लेकिन 24 नवंबर 1931 को भोजी लंबरदार को गिरफ्तार कर लिया जाता है, जिसके बाद आंदोलन समाप्त हो जाता है। इस प्रकार से आप नोट कर सकते हैं कि आंदोलन की जो शुरुआत है वो कब होती है? 23 नवंबर 1931 को होती है। किसके नेतृत्व में होती है? भोजी लंबरदार के नेतृत्व में। लेकिन 24 नवंबर को गिरफ्तार होने की वजह से आंदोलन को समाप्त कर दिया जाता है। इस प्रकार से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है ऑप्शन नंबर बी, भरतपुर। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। एक और बेहतरीन क्वेश्चन आपके सामने आपकी स्क्रीन पर, भरतपुर किसान आंदोलन के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ऑप्शन आपको दिए गए हैं 1931 में भरतपुर में नया भूमि बंदोबस्त लागू किया गया और करों में वृद्धि की गई, तो ये बात यहाँ पे बिल्कुल सत्य है। दूसरा आपको दिया गया है आंदोलन का नेतृत्व 23 नवंबर 1931 को भोजी लंबरदार ने किया, तो ये बात भी यहाँ पे बिल्कुल सत्य है। आगे आपको दिया है नवंबर 1931 में भोजी लंबरदार की गिरफ्तारी के साथ आंदोलन समाप्त हो जाता है। इस प्रकार से तीनों ही बातें यहाँ पे बिल्कुल सत्य हैं। तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, सभी बातें यहाँ पे सत्य हैं। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने आपकी स्क्रीन पर, मादा पशुओं के निर्यात पर प्रतिबंध हटाने के कारण किस रियासत के किसानों द्वारा आंदोलन किया गया? ऑप्शन आपको दिए गए हैं मेवाड़, अलवर, मारवाड़ और कोटा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, मारवाड़। दोस्तों, मारवाड़ में या मारवाड़ रियासत में किसान आंदोलन की बात करें तो मारवाड़ रियासत राजस्थान की सबसे बड़ी रियासत हुआ करती थी। उस समय राजस्थान की कोई यदि सबसे बड़ी रियासत थी तो वो कौन सी थी? मारवाड़। हम पहले पढ़ चुके हैं कि किसी भी रियासत में दो प्रकार की भूमि हुआ करती थी। कितने प्रकार की? दो प्रकार की। एक खालसा भूमि जो कि सीधे राजा के नियंत्रण में होती थी और दूसरी जागीरी भूमि जो कि जागीरदार के नियंत्रण में होती थी। तो इस प्रकार से आप यहाँ से नोट कर सकते हैं, दो प्रकार की भूमि हुआ करती थी, खालसा जो कि राजा के नियंत्रण में होती थी और दूसरी जागीर भूमि जो कि जागीरदारों के नियंत्रण में हुआ करती थी या जागीरदारों के पास हुआ करती थी। याद रखें, मारवाड़ रियासत में तेरह प्रतिशत भूमि जो थी वो खालसा भूमि थी, जबकि सत्तासी प्रतिशत सत्तासी प्रतिशत भूमि जागीरदारों के पास थी या फिर जागीर भूमि थी। मारवाड़ रियासत में सबसे पहले उनतीस अक्टूबर 1923 को मारवाड़ राज्य द्वारा मादा पशुओं के निर्यात पर प्रतिबंध हटा देने के कारण किसानों के द्वारा आंदोलन शुरू किया जाता है। तो मारवाड़ रियासत में आंदोलन की जो शुरुआत है वो कब होती है? उनतीस अक्टूबर 1923 को। और कारण क्या था? मारवाड़ राज्य द्वारा मादा पशुओं के निर्यात पर प्रतिबंध हटा देने के कारण इस आंदोलन को शुरू किया गया। पीछे की क्लास में हम पढ़ चुके हैं कि 1918 ईस्वी में, आप साथ साथ यहाँ से नोट कर सकते हैं, 1918 ईस्वी में चांदमल सुराणा के द्वारा मरुधर हितकारिणी सभा की स्थापना हुई। वेरी इंपॉर्टेंट, मरुधर हितकारिणी सभा की स्थापना 1918 में की जाती है। किसके द्वारा? चांदमल सुराणा के द्वारा, जिसका आगे चल कर के 1923 ईस्वी में पुनर्गठन किया जाता है जयनारायण व्यास के द्वारा। इसके बारे में हम पीछे की क्लास में डिस्कस कर चुके हैं। और साथ में ही इसका नाम बदल दिया जाता है और नाम बदल के क्या रखा गया? मारवाड़ हितकारिणी सभा। तो याद रखें, मारवाड़ हितकारिणी सभा ने इस आंदोलन में भाग लिया और इसका जो नेतृत्व है वो किसके द्वारा किया गया? जयनारायण व्यास के द्वारा। वेरी इंपॉर्टेंट, इस आंदोलन का नेतृत्व किसने किया? मारवाड़ हितकारिणी सभा की तरफ से जयनारायण व्यास के द्वारा इस आंदोलन का नेतृत्व किया गया। और आगे चल कर के 1924 ईस्वी में आप यहाँ से नोट कर सकते हैं, 1924 ईस्वी में पशुओं के निर्यात पर प्रतिबंध लगा दिया गया और 1924 में इस आंदोलन को समाप्त कर दिया जाता है। इसके बाद मई उन्नीस सौ उनतीस में, इसके बाद इस आंदोलन की समाप्ति के बाद मई उन्नीस सौ उनतीस में मारवाड़ हितकारिणी सभा ने बेगार, इसके अलावा लागबाग और अन्य लागदरें जिनकी संख्या लगभग 123 हुआ करती थी, इनको लेकर के जागीरदारों के विरुद्ध आंदोलन शुरू कर दिया। जयनारायण व्यास के द्वारा अपनी दो लघु पुस्तिका जिनका नाम था पोपाबाई की पोल और दूसरी मारवाड़ की अवस्था, वेरी इंपॉर्टेंट, जयनारायण व्यास की दो पुस्तकें आप यहाँ से नोट कर सकते हैं, पहली है पोपाबाई की पोल और दूसरी पोपाबाई की पोल और दूसरी पुस्तक का नाम है मारवाड़ की अवस्था। मारवाड़ की अवस्था। इन दोनों पुस्तिकाओं के माध्यम से मारवाड़ की अवस्था और पोपाबाई की पोल के माध्यम से राज्य प्रशासन की कमियां और किसानों की समस्याओं को उजागर किया गया जयनारायण व्यास के द्वारा। इसके अलावा जयनारायण व्यास के तरुण राजस्थान समाचार पत्र में भी किसानों की दशा का चित्रण किया गया, जिसके कारण जयनारायण व्यास और भंवरलाल सर्राफ को गिरफ्तार कर लिया जाता है। लेकिन 9 मार्च 1931 ईस्वी को गांधी इरविन समझौता होता है और उसके बाद इन दोनों को रिहा कर दिया जाता है। गांधी इरविन समझौता कब हुआ? 9 मार्च 1931 को गांधी इरविन समझौते के बाद इन्हें रिहा कर दिया जाता है। दोस्तों, जागीरी क्षेत्र के इस किसान आंदोलन का जो प्रभाव है वो खालसा क्षेत्र पे भी पड़ा, क्योंकि यहाँ के किसानों से भी बिगोड़ी नामक कर लिया जाता था। कौन सा कर लिया जाता था? आप यहाँ से नोट कर सकते हैं, बिगोड़ी नामक कर लिया जाता था, जिसकी दरें जो है वो काफ़ी ज़्यादा थी। बिगोड़ी नामक कर का मतलब प्रति बीघा के रूप में वसूला जाने वाला एक कर था जिसका नाम था बिगोड़ी कर, और इसकी दर जो है वो काफ़ी ज़्यादा थी। और इस कारण से 8 जुलाई 1931 को, वेरी इंपॉर्टेंट, 8 जुलाई आप यहाँ से नोट कर सकते हैं, 8 जुलाई 1931 को मंडोर के माली जाति के किसानों के द्वारा आंदोलन शुरू किया जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट, इस आंदोलन की शुरुआत कहाँ से होती है? मंडोर के माली जाति के किसानों के द्वारा 8 जुलाई 1931 को आंदोलन की शुरुआत होती है। और किसानों ने 50% बिगोड़ी कम करने की मांग की और आगे चल कर के 16 जून 1934 ईस्वी को, वेरी इंपॉर्टेंट, 16 जून 1934 को किसानों की मुख्य मांगे तो नहीं मानी गई, लेकिन बिगोड़ी कर में कुछ कमी कर दी जाती है, जिससे ये आंदोलन जो है वो शांत हो जाता है। दोस्तों, 1929 को मारवाड़ राज्य लोक परिषद की स्थापना होती है। वेरी इंपॉर्टेंट, आप यहाँ से नोट कर सकते हैं, मारवाड़ राज्य लोक परिषद की स्थापना कब होती है? 1929 को होती है। और 24-25 नवंबर 1931, 24-25 नवंबर 1931 ईस्वी को मारवाड़ राज्य लोक परिषद का प्रथम अधिवेशन पुष्कर में होता है और इसकी अध्यक्षता जो है वो किसके द्वारा की जाती है? चांद करण शारदा के द्वारा। किसके द्वारा? चांद करण शारदा के द्वारा इसकी अध्यक्षता की जाती है। मारवाड़ राज्य लोक परिषद का प्रथम अधिवेशन 24-25 नवंबर 1931 को होता है। कहाँ पे? पुष्कर में, जिसकी अध्यक्षता चांद करण शारदा के द्वारा की गई। इसके अलावा याद रखें, कस्तूरबा गांधी इस अधिवेशन की मुख्य अतिथि थी। इस अधिवेशन की मुख्य अतिथि कौन थी? कस्तूरबा गांधी। इस अधिवेशन में कहा गया कि बिगोड़ी कम की जाए, बेगार बंद की जाए और जागीरदारों से अधिकार छीन लिए जाएं। इसके अलावा किसानों को उनकी भूमि का स्वामित्व दिया जाए। ये बातें इस अधिवेशन में कही गई और इस प्रकार से किसानों में धीरे-धीरे राजनीतिक चेतना आनी शुरू हो गई। और सबसे पहले जो नागौर पट्टी के किसान थे वो 2 अप्रैल 1932 को, वेरी इंपॉर्टेंट, 2 अप्रैल 1932 को आप यहाँ से नोट कर सकते हैं, 2 अप्रैल 1932 ईस्वी को नागौर पट्टी के ढांगरवास गांव के किसान, वेरी इंपॉर्टेंट, किस गांव के किसान? ढांगरवास गांव के किसान जोधपुर पहुंचते हैं और जोधपुर पहुंचकर सरकार को बिगोड़ी कम करने का निवेदन करते हैं। और आगे चल कर के किसानों के प्रयासों से 1936 ईस्वी में, वेरी इंपॉर्टेंट, 1936 ईस्वी में राज्य सरकार ने लगभग 119 प्रकार की लागतों को समाप्त कर दिया। इस प्रकार से ये आंदोलन भी समाप्त कर दिया जाता है। लेकिन 1938 ईस्वी में आप यहाँ से नोट कर सकते हैं, 1938 ईस्वी में रणछोड़ दास गट्टानी की अध्यक्षता में मारवाड़ लोक परिषद का गठन हुआ। एक अन्य परिषद का गठन किया गया जिसका नाम था मारवाड़ लोक परिषद। आप यहाँ से नो, नोट कर सकते हैं, मारवाड़ लोक परिषद का गठन 1938 में किया गया। किसके द्वारा किया गया? रणछोड़ दास गट्टानी के द्वारा। और मारवाड़ लोक परिषद ने मारवाड़ रियासत की अकाल राहत नीति, और इस समय द्वितीय विश्व युद्ध शुरू होने वाला था, तो युद्ध सहायता के नाम पर जो कर लिया जाता था किसानों से, उसका विरोध किया। और याद रखें, मारवाड़ लोक परिषद ने उत्तरदायी शासन की मांग की। इस प्रकार से बहुत ज़्यादा संख्या में किसान मारवाड़ लोक परिषद से जुड़ने लगे, जिसके कारण मारवाड़ के राजा ने किसानों की एकता को तोड़ने के लिए एक नया संगठन बनाया और उस संगठन का नाम था मारवाड़ किसान सभा। क्या नाम था? मारवाड़ किसान सभा। और इस मारवाड़ किसान सभा का जो गठन है वो किसके द्वारा किया जाता है, तो आप यहाँ से नोट कर सकते हैं। इस सभा का गठन मारवाड़ राज्य के एक बहुत बड़े पुलिस अधिकारी हुआ करते थे जिनका नाम था बलदेव राम मिर्धा। बलदेव राम मिर्धा के द्वारा, बलदेव राम मिर्धा के द्वारा इस सभा का गठन किया गया और मंगल सिंह कछावा को इसका पहला अध्यक्ष बनाया गया। इसका पहला अध्यक्ष किसे बनाया गया? मंगल सिंह कछावा को इसका पहला अध्यक्ष बनाया गया। इस प्रकार से मारवाड़ किसान सभा ने मारवाड़ लोक परिषद का विरोध करना शुरू कर दिया, लेकिन मारवाड़ किसान सभा को इसमें सफलता नहीं मिली। लेकिन इसी बीच मारवाड़ लोक परिषद के साथ एक घटना होती है। दो घटनाएं हम यहाँ पे पढ़ेंगे, एक चंडावल की घटना और दूसरा डाबड़ा कांड। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने, आपकी स्क्रीन पर एक और बेहतरीन क्वेश्चन आपके सामने। चंडावल की घटना कब हुई? ऑप्शन आपको दिए गए हैं 20 मार्च 1942, 28 मार्च उन्नीस अट्ठाईस मार्च उन्नीस और 30 मार्च उन्नीस इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा 28 मार्च 1942। चंडावल की घटना कब होती है? 28 मार्च 1942 को होती है। दोस्तों, मारवाड़ लोक परिषद के सदस्यों ने उत्तरदायी शासन दिवस मनाने के लिए पाली के चंडावल में एक सम्मेलन का आयोजन किया। कहाँ पे किया? पाली में। और पाली में किस जगह पे किया? चंडावल नामक जगह पे सभा का आयोजन किया। लेकिन यहाँ के जागीरदार ने सम्मेलन पर लाठीचार्ज करवा दिया। इस प्रकार से पूरे देश भर में जागीरदार के इस नृशंस कृत्य की निंदा हुई। खुद गांधी जी ने भी अपने हरिजन समाचार पत्र, वेरी इंपॉर्टेंट, गांधी जी ने किस समाचार पत्र में इस घटना की आलोचना की, तो आप यहाँ से नोट कर सकते हैं हरिजन समाचार पत्र। किस समाचार पत्र में? हरिजन समाचार पत्र में इस घटना की आलोचना की। और महात्मा गांधी ने इसकी जांच के लिए एक आयोग गठित किया, जिसका नाम आप यहाँ से नोट कर सकते हैं। कौन सा आयोग गठित किया? प्रकाश आयोग। किस घटना की जांच के लिए? चंडावल घटना की जांच के लिए महात्मा गांधी ने प्रकाश आयोग का गठन किया। इस प्रकार से याद रखें, चंडावल की घटना 28 मार्च 1942 को होती है और कहाँ पे होती है? पाली में होती है। इस प्रकार से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है ऑप्शन नंबर बी, 28 मार्च 1942। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने आपकी स्क्रीन पर, डाबड़ा कांड का संबंध किस जिले से है? ऑप्शन आपको दिए गए हैं भीलवाड़ा, जोधपुर, नागौर और उदयपुर। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है ऑप्शन नंबर सी, नागौर। डाबड़ा कांड का जो संबंध है वो कहाँ से है? नागौर जिले से है। दोस्तों 1945 के बाद मारवाड़ किसान सभा और मारवाड़ लोक परिषद एक हो गए और मिलकर के आंदोलन शुरू किया। और नागौर के डाबड़ा गांव में 13 मार्च 1946, वेरी इंपॉर्टेंट, 13 मार्च 1946 ईस्वी को मारवाड़ किसान सभा और मारवाड़ लोक परिषद की संयुक्त मीटिंग हो रही थी। और याद रखें ये जो मीटिंग है वो मोतीराम नामक किसान के घर हो रही थी। कहाँ पे हो रही थी? मोतीराम नामक किसान के घर पे ये मीटिंग हो रही थी। तो डीडवाना के सामंत ने किसानों पर लाठीचार्ज करवा दिया, जिससे छह किसान आप यहाँ से नोट कर सकते हैं, चुन्नीलाल शर्मा, इसके अलावा रुघाराम चौधरी, पन्नाराम चौधरी, इसके अलावा जग्गू जाट, ये शहीद हो जाते हैं, जबकि मथुरादास माथुर जो है वो इस घटना में घायल हो जाते हैं। इसके अलावा याद रखें मुंबई से प्रकाशित होने वाला समाचार पत्र वंदे मातरम, वेरी इंपॉर्टेंट, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जाता है, वंदे मातरम कहाँ से प्रकाशित होता था? मुंबई से। इसके अलावा जयपुर से प्रकाशित होने वाला लोकवाणी, लोकवाणी का जो प्रकाशन है वो कहाँ से होता था? जयपुर से। और जोधपुर से प्रकाशित होने वाला समाचार पत्र प्रजा सेवक, प्रजा सेवक और दिल्ली से प्रकाशित होने वाला समाचार पत्र हिंदुस्तान टाइम्स, इन सभी अखबारों में इस हत्याकांड की आलोचना की गई। और कालांतर में 1948 में जाकर के मारवाड़ में उत्तरदायी शासन की स्थापना होती है और जयनारायण व्यास को इसका मुख्यमंत्री बनाया जाता है, जबकि नाथूराम मिर्धा को कृषि मंत्री बनाया जाता है। कृषि मंत्री किसे बनाया जाता है? नाथूराम मिर्धा को। आप यहाँ से नोट कर सकते हैं, नाथूराम मिर्धा को कृषि मंत्री बनाया गया और मुख्यमंत्री किसे बनाया गया? जयनारायण व्यास को। इस प्रकार से जयनारायण व्यास के नेतृत्व में बने मंत्रिमंडल ने किसानों को राहत प्रदान की। इस प्रकार से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है ऑप्शन नंबर सी, नागौर। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। एक और बेहतरीन क्वेश्चन आपके सामने आपकी स्क्रीन पर। शेखावाटी के किसानों को अपने अधिकारों के लिए संघर्ष करने हेतु भरतपुर के किस व्यक्ति ने प्रेरित किया था? ऑप्शन आपको दिए गए हैं देशराज, सूरजमल, रामनारायण और हरनाथ सिंह। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है ऑप्शन नंबर ए, देशराज। दोस्तों बात करें शेखावाटी किसान आंदोलन की, तो इस आंदोलन की शुरुआत 1921 में शेखावाटी में चिड़ावा सेवा समिति के गठन के बाद 1925 में होती है। वेरी इंपॉर्टेंट, इस आंदोलन की शुरुआत कब होती है? 1925 में होती है। रामनारायण चौधरी ने यहाँ के किसानों में जागृति पैदा की और डेली हेराल्ड नामक समाचार पत्र के माध्यम से शेखावाटी किसान आंदोलन या फिर मैं कह सकता हूँ सीकर किसान आंदोलन को प्रकाशित करवाया। किसने प्रकाशित करवाया? आप यहाँ से नोट कर सकते हैं, रामनारायण चौधरी ने। किस समाचार पत्र के माध्यम से? डेली हेराल्ड नामक समाचार पत्र से। और याद रखें इस समाचार पत्र का जो प्रकाशन है वो कहाँ से होता था? दिल्ली से। वेरी इंपॉर्टेंट, डेली हेराल्ड समाचार पत्र के माध्यम से शेखावाटी किसान आंदोलन को प्रकाशित करवाया किसने? रामनारायण चौधरी ने। जबकि याद रखें शेखावाटी किसान आंदोलन का निर्णायक दौर जो है वो 1931-32 में चला और 1934-35 में ये लगभग सभी ठिकानों पर गतिशील हो गया था। इस प्रकार से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है ऑप्शन नंबर ए, देशराज। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने आपकी स्क्रीन पर, किस किसान आंदोलन की गूंज केंद्रीय असेंबली व ब्रिटेन के हाउस ऑफ कॉमन में गूंजी? ऑप्शन आपको दिए गए हैं गोधराकांड, शेखावाटी किसान आंदोलन या सीकर किसान आंदोलन, बिजोलिया किसान आंदोलन, डाबी हत्याकांड। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है ऑप्शन नंबर बी, शेखावाटी किसान आंदोलन या फिर सीकर किसान आंदोलन। दोस्तों शेखावाटी किसान आंदोलन हाउस ऑफ कॉमन्स इंग्लैंड में बहस का मुद्दा बना और याद रखें इस मुद्दे को उठाने वाला जो था वो कौन था? लॉरेंस। इस मुद्दे को उठाने वाला कौन था? लॉरेंस के द्वारा ये मुद्दा उठाया गया। इस प्रकार से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है ऑप्शन नंबर बी, सीकर किसान आंदोलन या शेखावाटी किसान आंदोलन। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने आपकी स्क्रीन पर, निम्नलिखित में से कौन सा शेखावाटी के पंचपाणे में सम्मिलित नहीं था? ऑप्शन आपको दिए गए हैं बिसाऊ, मलसीसर, अलसीसर, मंडावा। दोस्तों उस समय शेखावाटी में पांच प्रमुख ठिकाने हुआ करते थे। बिसाऊ आप नोट कर सकते हैं, इसके अलावा डूंडलोद, इसके अलावा मंडावा, मलसीसर और नवलगढ़। कौन कौन से ठिकाने हुआ करते थे? एक बिसाऊ, दूसरा मलसीसर, तीसरा आप यहाँ से नोट करें मंडावा, चौथा आप यहाँ से नोट कर सकते हैं डूंडलोद और डूंडलोद के अलावा नवलगढ़। ये पांच ठिकाने हुआ करते थे। इन पांच ठिकानों को पंचपाणे कहा जाता था। तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है ऑप्शन नंबर सी, अलसीसर इस पंचपाणे में सम्मिलित नहीं था। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने आपकी स्क्रीन पर, उन्नीस सौ सैंतालीस में शेखावाटी किसान आंदोलन की समाप्ति किसके प्रयासों से हुई? ऑप्शन आपको दिए गए हैं माणिक्यलाल वर्मा, हीरालाल शास्त्री, राम नारायण चौधरी और पंडित जवाहरलाल नेहरू। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा option number B, Hiralal Shastri. मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस में हीरालाल शास्त्री के नेतृत्व में कब गठित किया गया? मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस में, वेरी इंपॉर्टेंट, मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में हीरालाल शास्त्री के नेतृत्व में मंत्रिमंडल का गठन किया गया, जिसने किसानों की मांगों पर विचार किया, जिससे किसानों को राहत मिली और किसान आंदोलन जो है वो समाप्त कर दिया गया। तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा option number B, Hiralal Shastri. तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। कल हम पढ़ेंगे सीकर किसान आंदोलन। तब तक के लिए आप सभी साथियों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।